Jai hind everyone, मेरा नाम है जतीन और स्वागत है आपका Geo affairs में। देखो, भारत और कनाडा का इशू थमने का नाम नहीं ले रहा है। मैं आपको शॉर्ट में सारे incident को बताऊंगा। देखो, कनाडा भारत के बीच ये सब चल ही रहा था कि, और ये आज ही की बात है, एक और खालिस्तानी लीडर जिसका नाम है Sukhdool Singh, इसे भी आज कनाडा में मार दिया गया और इसको मारने की जिम्मेदारी गोल्डी बरार गैंग ने ली है। और ये आदमी 2017 से भारत में से भागा हुआ है। देखो, ये nia की टॉप खालिस्तानी आतंकवादियों की लिस्ट में भी था। आप इसकी टाइमिंग देखो कि किस तरह की है कि जब india और कनाडा के बीच ये सब हो रहा है उसी टाइम के बीच इसे मार दिया गया। और देखो, गोल्डी बरार इसकी भी कनाडा बेस्ड गैंग है, तो मतलब ये गैंग वॉर में मारा गया है। वैसे तो कनाडा खुद को काफ़ी डेवलप्ड कंट्रीज़ में से और मिनिमम क्राइम रेट का देश बताता है, लेकिन मेरे को लगता है जितना क्राइम रेट वेस्टर्न कंट्रीज़ के हिसाब से यहाँ होता है वो अनबिलीवेबल है। और जब ये आदमी भी गैंग वॉर में मारा गया है तो पॉसिबिलिटी है कि जो निज्जर मारा गया था ये भी गैंग वॉर में ही मारा गया हो। लेकिन देखो, ट्रूडो की एंटी india वाली पॉलिसी है ना, इसके चक्कर में कनाडा india के पूरे रिलेशंस ख़राब हुए जा रहे हैं। क्योंकि देखो, कनाडा ने haal hi main एडवाइजरी जारी कर दी है अपने लोगों के लिए कि अगर आप भारत जाने का प्लान कर रहे हैं तो भारत जाने से अवॉइड कीजिए। यानी इनका कहना है कि भारत सेफ कंट्री नहीं है। देखो, ये कहते हैं कि जम्मू कश्मीर और असम जाने से भी अवॉइड कीजिए, वहाँ पर सिक्योरिटी इशू हो सकते हैं। तो ट्रूडो के पर्सनल मतलब के लिए ये कुछ भी कर रहे हैं। और देखो, कनाडा की इस एडवाइजरी के बाद भारत ने भी टिट फॉर टैट वाला एक्शन लिया है। और देखो, india ने इतने हार्ड स्टेप्स उठाए हैं कि कनाडा भी सोच रहा होगा कि हमसे गलती हो गई है। क्योंकि देखो, पहले तो भारत ने भी एडवाइजरी जारी कर दी है इंडियन स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि india से बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स जाते हैं कनाडा में पढ़ाई करने के लिए, ये तो हर कोई जानता है। लेकिन भारत ने इंडियन स्टूडेंट्स के लिए एडवाइजरी में लिखा है कि आप भी कनाडा जाने से बचिए। मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ कि इसका मतलब क्या है। भारत का कहना है कि कनाडा में एंटी india एक्टिविटीज़ बढ़ रही हैं। और दूसरा स्टेप देखो, india ने ये लिया है कि कनाडा के लिए भी वीज़ा सर्विस को सस्पेंड कर दिया है और india से अभी कोई भी कनाडा के लिए नहीं जा सकता है। मतलब सभी सर्विस बंद कर दी गई है। मतलब कनाडा में जाने के लिए जो वीज़ा प्रोसेस होते थे उनको भी रोक दिया गया है। यानी कि अभी फ़िलहाल कनाडा में कोई जा नहीं सकता है। और मैं फिर कहूँगा कि कनाडा की इस एटीट्यूड की वजह से आज भारत कनाडा एक दूसरे के डिप्लोमेट्स को अपने देश से बाहर निकाल रहे हैं। मतलब इन रिलेशंस को रिपेयर करने में बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि आप खुद सोचो, इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे दी है कि इंडियन गवर्नमेंट के एजेंट शामिल थे निज्जर को मारने में, लेकिन इनके पास कोई प्रूफ ही नहीं है। ये कह रहे हैं कि इन्वेस्टिगेशन चल रही है। जब इन्वेस्टिगेशन चल रही है तो आपको ये स्टेटमेंट देने की क्या ज़रूरत थी? जैसे मैंने पहले कहा कि ये गैंग वॉर का केस भी हो सकता है, क्योंकि कनाडा में क्राइम रेट तो बढ़े जा रहा है। तो देखो, अब देखना होगा कि कनाडा india के रिलेशन के बीच क्या क्या होता है। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat.